सब्सक्राइब करें Parishkar college यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, जिससे हमारे सभी वीडियोस नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें।
नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका Parishkar college of global excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। जैसे कि पिछली बार हमारी क्लास लगी थी तब हमने थोड़ा बहुत सिलेबस को डिस्कस किया था। इसके बाद हमने सिलेबस के बाद हमने जो सेक्शन सी था हमारा, सेक्शन सी का जो पहला टॉपिक था हमारा हेमिकॉर्डेटा, उसको हमने पढ़ाया था। अभी हम सेक्शन सी का जो दूसरा टॉपिक है, जो आपके जूलॉजी सेकेंड ईयर में प्रथम पेपर में जो आपका सेक्शन सी है और उसका जो दूसरा टॉपिक है स्पंजों में नाल तंत्र, उसकी हम बात करेंगे। हमने पिछली बार भी बात की थी कि भाई हमने सेक्शन सी ही क्यों चुना, हमने क्यों इसको प्राथमिकता दी, क्यों हम इस सेक्शन सी को ही पढ़ने को प्राथमिकता दे रहे हैं। जैसे कि हमने पिछली बार भी बताया था कि जो सेक्शन सी है आपका, उसमें छोटे छोटे टॉपिक हैं आपके, और वो छोटे छोटे टॉपिक आसानी से आप याद कर सकते हो और उनमें अच्छे से अच्छे अंक ला सकते हो, इसलिए हमने सेक्शन सी चुना। हमारी ये धारणा है या हमारी ये सोच है कि अगर आप सेक्शन सी से दो प्रश्न कर लेते हो छः नंबर के, तो आप बारह नंबर आसानी से ला सकते हो। और इसके अलावा तीन प्रश्न छोटे आएंगे आपके, यानी टोटल हो गया आपका पंद्रह, यानी तैंतीस में से पंद्रह नंबर का आपका हो गया सिर्फ क्या, कौन सा, सेक्शन सी। यानी सेक्शन सी को आप अच्छी तरीके से याद कर लेते हो, समझ लेते हो और समझ में आ भी जाता है क्योंकि डिफरेंस है इसमें। पहला जैसे हमने टॉपिक पढ़ा था वो हेमिकॉर्डेटा था, दूसरा है हमारा स्पंजों में नाल तंत्र, तीसरा है हेलमेंथीज, उसके बाद है दीमक आपके, उसके बाद है मधुमक्खी, फिर है लार्वा आपके। तो टॉपिक क्या है, विभिन्नताएं लिए हुए हैं, आपस में कंफ्यूजन नहीं होता। नहीं तो हमारे सेक्शन और ए और बी में काफ़ी कंफ्यूजन होता है क्योंकि टॉपिक जो है सिमिलर है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। इसलिए हम नॉर्मली हम बच्चों को यही कहते हैं कि आप सेक्शन सी को ही तैयार करो और, और सेक्शन सी से ही पंद्रह नंबर लेने के प्रयास करो। आप कम से कम पढ़कर आप अच्छे से अच्छे अंक ला सकते हैं आप, अगर आप सेक्शन सी तैयार कर लेते हैं। तो अब हम जो है सेक्शन सी का दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे, स्पंजों में नाल तंत्र का उद्विकास। पहला टॉपिक जैसा कि हमने हेमिकॉर्डेटा पढ़ा था, हमने पढ़ा था हेमिकॉर्डेटा को आभासी कॉर्डेटा या अर्ध कॉर्डेटा भी कहते हैं, क्योंकि जो उसका मुख्य भाग था उसमें जो है छड़ समान संरचना देखी गई थी, इसलिए उसको कॉर्डेटा में रख दिया गया था। लेकिन बाद में जो शोध हुए, शोध से ये निष्कर्ष निकाला कि नहीं भाई इसको कार्डेटा में नहीं, हम इसको हेमिकॉर्डेटा में रखेंगे। हमने बताया था कि हेमिकॉर्डेटा जंतुओं का शरीर भी जो है तीन भागों में बटा हुआ है। इसके अलावा हमने हेमिकॉर्डेटा के जो सामान्य लक्षण थे उनके बारे में भी बात की थी। उसके बाद अब हमारा जो दूसरा टॉपिक है सेक्शन सी का, वो है स्पंजों में नाल तंत्र।
देखिए, हमने पिछली बार भी जब भी हम कोई भी टॉपिक पढ़ेंगे तो हम पहले University में आए हुए प्रश्नों की बात करेंगे। इस टॉपिक में भी हम University में आए हुए प्रश्नों की बात करते हैं। अब University में आए हुए पहला प्रश्न हमारा सामने आ रहा है, स्पंजों में नाल तंत्र के उद्विकास को नामांकित चित्रों से समझाइए। राजस्थान विश्वविद्यालय 2016, 2018 और 2019, तीन बार आया हुआ है ये, 20 में नहीं आया है। हमारा ये पेपर हो चुका है 20 में। इस बार कोरोना की वजह से काफ़ी एग्जाम जो है वो पोस्टपोन हो गए हैं, लेकिन हमारा सेकंड ईयर का जो ये प्रथम पेपर है ये हो चुका है आपके, और ये 20 में नहीं आया, यानी ये 21 में आने के पूरे चांस हैं। 20 में अगर ये क्वेश्चन नहीं आया है तो 21 में आने के इसके पूरे चांस हैं आपके। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके और बड़ा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, आप याद कर सकते हो। दूसरा है, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये आया राजस्थान विश्वविद्यालय 2013 2015, ये हमने अभी पढ़े नहीं है, ये हम पढ़ेंगे आज। अब देखिए ये 2020 में करंट ईयर में आया है, अभी इसी साल आया है साइकन नाल तंत्र। तीन टिप्पणियां हैं इसमें, तीन में से आपको दो करनी है। माना आपने एक ये कर दी, एक ये कर दी, एक आयंतरण, तो आप छह नंबर आसानी से ले सकते हैं। उसके बाद हम बात कर रहे हैं तीसरे क्वेश्चन की, एस्कनाब स्पंजों की बाहरी सतह कहलाती है। 2017 राजस्थान विश्वविद्यालय 2017 के अंदर आया हुआ, ये एक नंबर का क्वेश्चन है बच्चों। देखो ये दोनों तो छः छः नंबर के क्वेश्चन है, लेकिन ये कितने नंबर का है, एक नंबर का। हमने पहले भी बात की थी कि जो शुरू के जो नौ प्रश्न होते हैं वो तो एक नंबर के होते हैं, और बाकी चार प्रश्न जो आप करते हो वो छः नंबर के होते हैं। इस तरीके से टोटल आपके तैंतीस नंबर का पेपर होगा ये प्रथम पेपर। तो तीसरा जो क्वेश्चन है वो 2017 में आया हुआ है और एक नंबर का क्वेश्चन है ये। इसी तरीके से चौथे प्रश्न की बात करें, स्पंज में जल बहाव बनाए रखने हेतु विशेष कोशिकाएं पाई जाती हैं, वो क्या कहलाती हैं? राजस्थान विश्वविद्यालय 2015 के अंदर इस प्रश्न को हमने देखा है। तो इस तरीके से हमने इन चार प्रश्नों की बात की जो University में पिछले गत वर्षों के अंदर आए हुए हैं। अब हम टॉपिक पे आएंगे, स्पंजों में नाल तंत्र के उद्विकास का नामांकित चित्रों के माध्यम से समझाइए। देखिए पहले हम बात करते हैं स्पंज की। स्पंज को किस फाइलम में रखा गया है? देखिए जब हम नॉन कॉर्डाटा की बात करते हैं, जब अकशेरुकियों की बात करते हैं, तो हम जो विभिन्न प्रकार के फाइलम है उनकी बात करते हैं, जैसे प्रोटोजोआ है, पोरीफेरा है, प्लेटी हेलमिन्थीज है, एस्के हेलमिन्थीज है, टीनोफेरा है, आपके मोलास्का है, आर्थ्रोपोडा है, एनेलिडा है, इकाइनोडर्मेटा है। तो बहुत सारे जो है आपके अकशेरुकियों में बहुत सारे फाइलम है, उसी में से एक है आपके पोरीफेरा, और इस पोरीफेरा के अंदर ही हम जो है स्पंज को रखते हैं। अब पोरीफेरा शब्द की अगर हम बात करें तो फाइलम तो क्या हो गया आपका स्पंज का, पोरीफेरा इसका मतलब हो गया पोरस यानी पोर, फिरो यानी टू बियर, यानी ऐसे जंतु जो अपने शरीर पर बहुत सारे छिद्र धारण किए हुए होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, पोरीफेरा कहते हैं। या ऐसा जंतु जिनके शरीर पर बहुत सारे छिद्र थे उनको किस फाइलम के अंतर्गत रखा गया, पोरीफेरा फाइलम के अंतर्गत रखा गया। ये तो रही स्पंज के फाइलम की बात। अब हम बात करते हैं इसके कुछ लक्षणों की बात या इसके सामान्य परिचय की बात। पहला आ रहा है शरीर पर अनेक छिद्र। ये हमने बात की है कि शरीर पर अनेक छिद्र होते हैं, इसलिए इस संघ के जंतु स्पंज कहलाते हैं। देखिए बच्चों, दैनिक जीवन में आपने बहुत स्पंज देखे होंगे, अगर आपने बात जैसे बाथरूम में कपड़े धोते हैं तब हम स्पंज का यूज करते हैं, या फिर कई बार शरीर से मैल निकालना होता है तब भी हम स्पंज का यूज करते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे छेद होते हैं। वो तो आर्टिफिशियल होता है, कृत्रिम होता है, आजकल प्लास्टिक के स्पंज आ रहे हैं। लेकिन ये जो हम बात कर रहे हैं स्पंज की, ये तो प्राकृतिक स्पंज है। जो समुद्र के आसपास रहने वाले लोग हैं वो इस स्पंज प्रजाति के जो स्पंज है उनको जो है शरीर के साफ करने के लिए या कपड़ों को साफ करने के लिए यूज लेते हैं। तो इसीलिए इनको क्या कह, क्या कह दिया गया, स्पंज, और पोरीफेरा के अंतर्गत रखा गया। अगला है शरीर अनेक कोशिकाओं से बना परंतु सच्चे ऊतक अंग या तंत्र नहीं, यानी शरीर संगठन कोशिकीय कोटिका। यानी शरीर के अंदर कोशिकाएं तो हैं लेकिन हर कोशिका अलग कार्य कर रही है, तो कोशिकीय, इसलिए हमने क्या कह दिया, इसका संगठन जो है कोशिकीय प्रकार का है। इसका शारीरिक संगठन कैसा हो गया, कोशिकीय प्रकार का, यानी कोशिकाएं मिलकर ऊतक अभी नहीं बना रही है। अगर हम पोरीफेरा की बात करें तो हम ये कह देते हैं कि कोशिकाएं मिलकर ऊतक नहीं बना रही है, अंग नहीं बना रही है, तंत्र नहीं बना रही है, क्योंकि हमें भी पता है कि कोशिकाएं मिलकर ऊतक बनाती है, ऊतक मिलकर जो है आपके अंग बनाते हैं, विभिन्न प्रकार के अंग मिलकर तंत्र बनाते हैं, और विभिन्न प्रकार के सिस्टम है, पाचन तंत्र है, श्वसन तंत्र है, उत्सर्जन तंत्र है, ये हमारी बॉडी का निर्माण करते हैं। तो पहला तो अनेक छिद्र, इसलिए इनको स्पंज कह दिया। दूसरा संगठन कैसा होगा, कोशिकीय कोटिका, और तीसरा है स्थानबद्ध गतिहीन व पुनरुद्भवन की पुनरुद्भवन या रीजनरेशन की क्षमता उपस्थित। तो पहला स्थानबद्ध और गतिहीन, गतिहीन यानी एक जगह ही रहते हैं। देखो बच्चों, पहले इन इन स्पंजों को जो है वनस्पति के अंतर अंतर्गत रखा गया था, यानी बॉटनी के अंतर्गत रखा गया था, एक जगह रहते थे। लेकिन जैसे जैसे शोध हुए पता चला कि नहीं भाई, इनको वनस्पति विज्ञान के अंदर हम नहीं रख सकते, इनको जंतु विज्ञान के अंदर ही रखना होगा। और इसके बाद है आपके पुनरुद्भवन की क्षमता। पुनरुद्भवन यानी अपने खोए हुए अंगों को पुनः, अपने खोए हुए अंगों की पुनः प्राप्ति, जिसको हम कह देते हैं पुनरुद्भवन। तो जो पोरीफेरा के जंतु है उनमें पुनरुद्भवन की क्षमता भी उपस्थित होती है। ये हमने डायग्राम देख देखें, देखिए स्पंज है, दो हमने स्पंज रखे हैं जो हम नॉर्मली दैनिक जीवन में तो हम कृत्रिम स्पंज इस्तेमाल करते हैं, लेकिन समुद्र के किनारे आसपास रहने वाले लोग जो होते हैं वो ये प्राकृतिक स्पंज जो है शरीर को साफ करने के लिए या कपड़ों को धोने के लिए इस प्राकृतिक स्पंज का उपयोग में लेते हैं। और ये है आपके स्पंज, देखिए एक ये कई सारे स्पंज निकले हुए हैं यहाँ पे इस तरीके से समुद्र के अंदर। अब हम बात करते हैं उद्विकास की दृष्टि से इसे अवरुद्ध शाखा या अंधी गली या ब्लाइंड एंड। देखिए दोस्तों, पोरीफेरा जंतुओं को क्यों हम अवरुद्ध शाखा या अंधी गली या ब्लाइंड एंड कहते हैं? क्यों? क्योंकि पोरीफेरा जंतुओं से पहले किस प्रकार के जंतु थे इसका अभी तक पता नहीं चल पाया, और पोरीफेरा जंतुओं से किस प्रकार के जंतु विकसित हुए इसका भी अभी सही तरीके से पता नहीं लग पाया। भाई हम दैनिक जीवन में किसी कॉलोनी में जाते हैं तो हम देखते हैं कि कभी किसी गली में हम गए, आगे से क्या हुआ, मकान बना हुआ है, क्या हुआ, आगे रास्ता ही नहीं है, आगे का हमको दिख ही नहीं रहा, तो हम कह देते हैं ना अंधी गली है यार, ब्लाइंड एंड है, आगे कुछ है ही नहीं, गली ही नहीं है, मकान बना रखे। तो इसी तरीके से इसमें भी इसके आगे किस प्रकार के जंतु हुए इसका अभी तक पता नहीं चल पाया, इसलिए हम जो है पोरीफेरा जंतुओं को जो है अवरुद्ध शाखा या अंधी गली कहते हैं, ब्लाइंड एंड। अब हम बच्चों बात करते हैं इसके वर्गीकरण की। वर्गीकरण जो है अंतःकंकाल या कंटिकाओं के आधार पर किया गया है और चार प्रकार के वर्ग रखे गए हैं। पहला है कैल्केरिया, उसके बाद है हेक्सेक्टिनिलिडा, उसके बाद है डेमोस्पंजियाई, उसके बाद है स्क्लेरोस्पंजियाई। जैसे पहले हम बात करें कैल्केरिया की, तो कैल्केरिया को हम क्या कह देते हैं, चौक स्पंज। अब कहने वाली बात यह है कि भाई कैल्केरिया जंतुओं को हम चौक स्पंज क्यों कहते हैं, क्योंकि जो कैल्केरिया जंतु है उनमें जो अंतःकंकाल है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ होता है, व्हाइट कलर के कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ होता है। इस कारण से जो कैल्केरिया के जंतु हैं वो चौक की तरह दिखते हैं। जो व्हाइट कलर का जो बोर्ड होता है, बोर्ड पे हम चौक से लिखते हैं ना क्लासेस के अंदर, तो वैसा हमें कैल्केरिया जंतु दिखते हैं, इसलिए इसको हमने क्या कह दिया, चौक स्पंज कह दिया। यानी किसका बना हुआ है इसमें, कैल्शियम कार्बोनेट का। उसके बाद आते हैं हम हेक्सेक्टिनिलिडा। इस हेक्सेक्टिनिलिडा के जंतु जो है वो ग्लास स्पंज कहलाते हैं। अब ग्लास तो जो है चाय पीने के काम में आता है, यहाँ ग्लास स्पंज का क्या मतलब, क्यों कहते हैं? देखिए आप, हेक्सेक्टिनिलिडा के जंतु जो है उनमें अंतःकंकाल किसका बना हुआ होता है, सिलिका का बना हुआ होता है। मिट्टी मान लीजिए आप, कांच के समान मिट्टी या सिलिका का बना हुआ होता है, और इसका आकार जो होता है वो कीप के आकार का या बेलनाकार होता है या ग्लास के आकार का होता है, इसलिए इसको क्या बोल देते हैं हम, ग्लास स्पंज। तीसरा आ रहा है आपका डेमो स्पंजियाई, जिसको हमने बोल दिया बाथ स्पंज। बाथ का मतलब तो नहाने से संबंधित हो गया और हमने बात भी की थी। तो डेमो स्पंजियाई जंतुओं में जो अंतःकंकाल होता है वो स्पंजिन तंतुओं का बना हुआ होता है, अंतःकंकाल। और जो स्पंजिन तंतु होते हैं उनमें कंटिकाएं होती है और उन कंटिकाओं को हम जो है नहाने के काम या कपड़े धोने के काम या शरीर से मैल निकालने के काम में लेते हैं, इसलिए हमने इसको क्या बोल दिया, डेमोस्पंजियाई जंतुओं को बाथ स्पंज। और तीसरा है स्क्लेरोस्पंजियाई, जिसमें जो है अंत कंकाल तो आपके स्पंजिन तंतु और सिलिका का बना हुआ होता है और बाह्य कंकाल जो है कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। तो ये हमने स्पंज या पोरीफेरा जंतुओं के वर्गीकरण की बात की। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए पोरीफेरा जंतुओं में विभिन्न प्रकार की नालें और रंग पाए जाते हैं, इसलिए हम इसको क्या कह देते हैं, नाल तंत्र। पोरीफेरा का कोई भी जंतु लोगे आप तो उसमें बहुत सारे छिद्र पाए जाएंगे, जैसे ऑस्टिया है, ऑस्कुलम है, ऑस्टिया को हम आस्य कह देते हैं, ऑस्कुलम को हम प्रास्य कह देते हैं। इसके अलावा प्रोसोपाइल है, <clears throat> एपोपाइल है यानी आगम द्वार है आपके, तो इस तरीके से बहुत सारे छिद्र होते हैं। इसके अलावा नालें होती हैं, अंतर्वही नाल है आपके, बहिर्वाही नाल है, अरीय नाल है। इसके अलावा गुहा होती है, स्पंज गुहा, यानी स्पंज या पोरीफेरा का जंतु जो होते हैं वो उनका शरीर जो होता है वो नालों व रंगरों से मिलकर बना हुआ होता है, इसलिए हम कह देते हैं कि स्पंजों में नाल तंत्र। पोषण, श्वसन, उत्सर्जन व जनन संबंधी सभी कार्य नाल तंत्र में गुजरते हुए जल से होते हैं। यानी जो स्पंज है या पोरीफेरा के जंतु है उनमें आस्टिया के माध्यम से या ऑस्टिया के माध्यम से जल प्रवेश करता है और ऑस्कुलम से निकलता है। और जो जल प्रवेश कर रहा है तो उस जल प्रवेशित जल में से पोषण सामग्री लेना और उस प्रवेशित जल में से विसरण द्वारा श्वसन क्रिया करना, उत्सर्जन करना और जनन करना, ये संबंध सभी कार्य जो होते हैं उस जल के माध्यम से ही किए जाते हैं। उस जल के प्रवाह जो शरीर के अंदर होता है उसी के माध्यम से किए जाते हैं। और इस जल के प्रवाह को बनाए बनाए रखने के लिए पोरीफेरा जंतुओं में विभिन्न प्रकार की जो होती है वो कसाबी कोशिकाएं उपस्थित होती है। देखिए हमने अभी बात की थी कि किस तरीके से पोरीफेरा जंतुओं में जल जो है प्रवेश करता है। जैसे हम बात करते हैं जल की, जो समुद्री जल है, समुद्री जल जो है रंग या आशय के माध्यम से या ऑस्टिया के माध्यम से कहाँ आया, विभिन्न प्रकार के नालों में आ गया या कैनाल में आ गया। और उसके बाद क्या हुआ, रंग प्रास्य या ऑस्कुलम के माध्यम से वापस क्या हो गया, समुद्र के अंदर चला गया। तो इंपॉर्टेंट क्या चीज क्या हुई, समुद्री जल आया, ऑस्टिया से आया, विभिन्न नालों में आया और प्रास्य से वापस क्या हो गया, समुद्र के अंदर चला गया। यानी ऑस्टिया से प्रवेश किया और उसके बाद विभिन्न नालों में होता हुआ ऑस्कुलम या प्रास्य के माध्यम से वापस समुद्री जल में चला गया। देखिए ऑस्टिया तो एक वचन हो जाता है, ऑस्टियम बहुवचन हो जाता है। इसी तरीके से ऑस्क्यूलम एक वचन हो जाता है और ऑस्क्यूला बहुवचन हो जाता है। जल के बहाव को बनाए रखने के लिए कसाब युक्त कोशिकाएं या कॉलर सेल्स या कोनोसाइट्स कोशिकाएं उपस्थित होती हैं। अंदर जो जल का बहाव है उस जल के बहाव की निरंतरता को बनाए रखने के लिए विभिन्न प्रकार की कसाब युक्त कोशिकाएं या कॉलर सेल्स या कोनोसाइट्स कोशिकाएं उपस्थित होती हैं। देखिए पुरातन स्पंजों में नाल तंत्र सरल प्रकार का था। कैसा था? स्टार्टिंग में जो विभिन्न प्रकार के पोरीफेरा जंतु आए और उनमें जो स्पंजों में जो नाल तंत्र विकसित हुआ वो एकदम सरल प्रकार का था, जिसमें अनेक छिद्र थे जहाँ से पानी प्रवेश करता था। वो हमने भी पढ़ा है कि विभिन्न प्रकार के छिद्र ऑस्टिया या आस्य जिनसे जल प्रवेश करता है वह मुख से या ऑस्कुलम से क्या हो जाता था, बाहर निकल जाता था। यानी सबसे आसान प्रकार का कौन सा, एस्कोनोइड प्रकार का। यानी इन आस्य से तो जल क्या हुआ, अंदर आया। यहाँ से ये जो बड़ी सी आपको गुहा दिख रही है इसको हमने बोल दिया स्पंज गुहा, और ये जो है प्रास्य यानी आस्कुलम, इस प्रास्य के माध्यम से वापस जल जो है समुद्र के अंदर चला गया। तो ये सबसे आसान प्रकार का जो है नाल तंत्र था। तो हमने बात की पुरातन स्पंजों में नाल तंत्र कैसा था, सरल प्रकार का था, जिसमें अनेक छिद्रों से या आस्य से जल प्रवेश करता है, वह मुख से या आस्कुलम से जल जो है बाहर निकलता है। लेकिन उद्विकास के दौरान क्या हुआ, उद्विकास के दौरान अन्य प्रकार के नाल तंत्र भी विकसित हुए और इन नाल तंत्र, ये नाल तंत्र कैसे होते गए, जटिल होते गए। एस्कॉन से साइकॉन पे आए तो नाल तंत्र जटिल हो गया और साइकॉन से जब हम ल्यूकॉन पे आए तो नाल तंत्र और ज़्यादा जटिल हो गया। यहाँ आप देख सकते हैं कि स्पंज गुहा का आकार कम हो गया और जो ये बाहरी सतह थी यहाँ पर अंतर्वलन की क्रिया हो गई। और जब हम ल्यूकॉन ल्यूकोनॉइड में जाते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत सारे छोटे छोटे कक्ष बन गए, जिनको हमने कसाबी कक्ष का <clears throat> कसाबी कक्ष का तो कोइनोसाइट्स का वितरण कम होते होते कसाबी प्रकोष्ठों तक सीमित हो गया। तो दो चीजें निकल के आ रही है, एक तो कसाबी प्रकोष्ठ आ गए और दूसरा स्पंज गुहा का आकार भी क्या हुआ, घट गया। यहाँ से यहाँ आए तो स्पंज गुहा का आकार कम हो गया और यहाँ तो करीब करीब हम ये कह सकते हैं कि ल्यूकोनॉइड प्रकार के नाल तंत्र में स्पंज गुहा होती ही नहीं है। तो कसाबी प्रकोष्ठ बने और स्पंज गुहा करीब करीब क्या हो गई, विलुप्त हो गई। अब जो अभी हमने दो टॉपिक पढ़े या दो स्लाइड पढ़ी उन पर आधारित प्रश्न कर लेते हैं हम। ये है आपके मिलान वाले प्रश्न हैं जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट लगते हैं, क्योंकि मिलान वाला एक प्रश्न जो है आपके चार कंसेप्ट क्लियर करता है। जैसे हमने कह दिया भी कैलकेरिया मिलाइए आप, हेक्सेक्टिनिलिडा मिलाइए, डेमोस्पंजियाई मिलाइए और पोरीफेरा मिलाइए। अब चौथे की बात करें, सबसे ईजी वाला पकड़ो आप, पोरीफेरा। आपको पता है पोरी और फेरा यानी ऐसे जंतु जिनमें बहुत सारे छिद्र होते हैं, उनको हम किस में रख देते हैं, पोरीफेरा में। तो ये सीधा सीधा ये आ गया मैनी पोर्स। अब बात करते हैं कैलकेरिया की। कैलकेरिया को किस प्रकार का स्पंज बोलते हैं हम? हमने पढ़ा था कैलकेरिया को चौक स्पंज बोल देते हैं। हेक्सेक्टिनिलिडा को क्या बोला था हमने, ग्लास स्पंज। और डेमोस्पंजाई को हमने क्या बोला था, बाथ स्पंज बोला था। तो इस तरीके से मिलान हो गया। और अगला प्रश्न है आपका, रिक्त स्थान भरिए। जल या समुद्री जल जो रंध्र या ऑस्टिया से प्रवेश करता है तो कहाँ जाता है, और उसके बाद प्रास्य या ऑस्कुलम के द्वारा वापस क्या चला जाता है, समुद्र के अंदर चला जाता है। सबसे आसान प्रकार का, सबसे पुरातन और सबसे सरल प्रकार के नाल तंत्र का फ्लो चार्ट है ये। तो अब आस्य या ऑस्टिया के माध्यम से जल कहाँ जाएगा, विभिन्न प्रकार के नालों या कैनाल्स के अंदर चला जाएगा और फिर ऑस्कुलम के माध्यम से क्या चला जाएगा, वापस से समुद्र के अंदर चला जाएगा। अब हम बात करते हैं नाल तंत्रों की। तो स्पंजों में तीन प्रकार के नाल तंत्र पाए जाते हैं, जिसमें पहला है एस्कनी नाल तंत्र या एस्कनोइड कैनाल सिस्टम, जो कि हमने पहले भी थोड़ी बहुत अभी इसकी बात की थी। एस्कोस किससे बना है एस्कोनोइड? एस्कोस से, जिसका मतलब होता है चमड़े की बोतल। शरीर थैले या कलश की आकृति का होता है। एक कलश आपने जब भी घर में मुहूर्त होते हैं या दिवाली के सामने के समय आपने इस तरीके से कलश देखे होंगे, तो ये जो कलश की आकृति होती है वो एस्कोनोइड प्रकार के जंतुओं के समान ही होती है, उनकी आकारिकी जो होती है, इसलिए इनको एस्कोस या चमड़े की बोतल जो होती है वो भी इसी प्रकार की होती है, इसलिए इसको चमड़े की बोतल या कलश के आकार का कह दिया गया। और हमने पहले भी कहा था कि सबसे सरल और सबसे पुरातन स्पंज माना जाता है कौन सा, एस्कोनोइड प्रकार का नाल तंत्र। प्रश्न आ जाए कि सबसे सरलतम नाल तंत्र का उदाहरण क्या है, एस्कोनोइड, साइकोनोइड, ल्यूकोनोइड या रगोन, तो क्या हो जाएगा आंसर, एस्कोनोइड नाल तंत्र। उसके बाद बाहरी सतह पिनोकोडर्म की, जो सपाट कोशिकाएं पिनोकोसाइट्स की बनी हुई होती है सपाट कोशिकाओं पर। अब देखिए बाहरी सतह, क्या कहला रही है? पिनेकोडर्म। किससे बन रही है? सपाट कोशिकाओं से। ये जो सपाट कोशिकाएं हैं जिनको हम इंग्लिश में पिनेकोसाइट्स कोशिकाएं, पिनोसाइट्स कोशिकाएं बोल रहे हैं, इनकी बनी हुई होती है। और प्लस सपाट कोशिकाएं रूपांतरण करके क्या बनाती है? रंध्र बनाती है, यानी रंध्र कोशिकाएं बनाती है, यानी पोरोसाइट सेल्स बनाती है। तो बाहरी सतह क्या कहलाती है? पिनेकोडर्म। और ये पिनेकोडर्म कोशिकाएं किससे बनती है? पिनेकोसाइट कोशिकाओं से या सपाट कोशिकाओं से। और इन सपाट कोशिकाओं के रूपांतरण से क्या बन रहे हैं? पोरोसाइट सेल्स या रंध्र कोशिकाएं, जहां पर विभिन्न प्रकार के छिद्र या आस्य या ओस्टिया पाए जाते हैं। रंध्र कोशिका के संकुचन व प्रसारण में, यानी रंध्रों के खुलने व बंद करने में ये जो विभिन्न प्रकार की पोरोसाइट सेल्स होती हैं, ये क्या करती हैं? सहायता करती हैं। अब देखिए ये एस्कोनोइड प्रकार का नाल तंत्र की हम बात करते हैं डायग्राम के माध्यम से। हमने पहले भी कहा था सबसे सरल है, सबसे पुरातन है। विभिन्न प्रकार के छिद्र दिखाए गए हैं इसमें। देखिए ये रहा छिद्र, ये छिद्र हैं, ये इन छिद्रों को हमने क्या कह दिया था? क्या कहा था इन छिद्रों को? ऑस्टिया कहा था, आस्य। तो ये रहा आपका पहला नंबर आस्य। अभी सिर्फ अगर नाल तंत्र की बात करें, जल कहाँ से प्रवेश कर रहा है और कहाँ से निकल रहा है उसकी बात करें, तो ये तो हो गया आपका आस्य। ठीक है, जल जब यहाँ से प्रवेश किया तो सीधा कहाँ पे आ गया? इस गुहा के अंदर आ गया। इस गुहा को हमने क्या बोल दिया? स्पंज गुहा। और उसके बाद जल क्या हुआ? ये जो बड़ा तीर एरो दिखा रहा है, जल क्या हुआ? वापस से कहाँ चला गया? समुद्र के अंदर चला गया। कहाँ से चला गया? प्राच्य से, यानी आस्कुलम। ठीक है, तो समुद्री जल जो है आस्य से कहाँ गया? स्पंज गुहा में। स्पंज गुहा से प्राच्य से कहाँ चला गया? वापस समुद्री जल के अंदर चला गया। ये तो हो गया इसका नाल तंत्र के प्रवाह का। इसके अलावा अगर हम बात कर रहे थे कोशिकाओं की, तो देखिए आप, हमने बात की थी पहले बाहर की तरफ कोशिकाएं कौन सी होती है, कौन सी बताई थी हमने? पिनेकोडर्म बताई थी आपको। बाहर की तरफ कोशिकाएं पिनेकोडर्म होती है। ये देखिए ये बाहर की तरफ ब्लैक वाली कोशिकाएं क्या हो गई? ये पिनेकोडर्म कोशिकाएं हो गई। ये किससे बन रही है? सपाट कोशिकाओं या पिनेकोसाइट कोशिकाओं से बन रही है। और अंदर की तरफ ये जो ये रही अंदर की तरफ, अंदर की तरफ कौन सी हो जाती है आपके? कॉलर कोशिकाएं या कीप कोशिकाएं भी कह देते हैं। और इन दोनों के मध्य में एक कोशिका होती है जिसे हम मेसेनकाइमा कोशिका या मेसोहाइल कोशिकाएं कहते हैं या अमीबाब कोशिकाएं भी कह देते हैं। तो इस प्रकार से इसके तीन स्तर हो गए, बाहर की तरफ वाला तो पिनेकोडर्म, अंदर की तरफ वाला कोइनोकोडर्म या कोइनोकोसाइट्स या कॉलर कोशिकाएं या कसाब कोशिकाएं, जिनमें विभिन्न प्रकार के कसाब होते हैं। ये देखिए ये कसाब दिख रहे हैं, जिनमें क्या है, ये कसाब निकले हुए हैं। ये कसाब क्या करते हैं? जल के बहाव को बनाए रखते हैं, अंदर जो प्रवेश किया है जल उसको बाहर की तरफ फेंकने का काम करते हैं। तो ये सबसे सरल प्रकार का नाल तंत्र हो गया हमारा एस्कोनोइड नाल तंत्र।
रंग एक बड़ी गुहा में खुलते हैं जिसे स्पंज गुहा या स्पंजोसील कैविटी या परिकोष्ठ गुहा भी कह देते हैं। स्पंज गुहा या परिकोष्ठ गुहा, अभी हमने पढ़ा ऑस्टिया से जल प्रवेश कहाँ कर रहा है, स्पंज गुहा में या परिकोष्ठ गुहा में। स्पंज गुहा एक बड़े रंध्र या प्रास्य या आस्कुलम द्वारा वापस क्या कर देते हैं, बाहर की तरफ खुलते हैं। यह भी हमने पढ़ा था। स्पंज गुहा में कालर कोशिकाएं, कोनोसाइट कोशिकाएं होती है जो कसाब युक्त होती है। इनके कसाब नाल तंत्र में जल के बहाव को बनाए रखते हैं। ये हमने डायग्राम में हमने देखा था। बाहर की तरफ वाली कोशिकाएं पिनेकोडर्म कोशिकाएं जो पिनेकोसाइट कोशिकाएं या सपाट कोशिकाओं से बनती है और इन पिनेकोसाइट कोशिकाओं से ही पोरोसाइट कोशिकाएं या रंध्र कोशिकाएं बनती है। अंदर की तरफ वाली कोशिकाएं कोइनोसाइट कोशिकाएं होती है। कोइनोसाइट कोशिकाओं को हम कीप कोशिकाएं या कसाब युक्त कोशिकाएं भी कहते हैं। इनमें विभिन्न प्रकार के कसाब पाए जाते हैं और ये कसाब क्या करते हैं, जल के बहाव की निरंतरता को बनाए रखते हैं। उदाहरण इसका हो गया ल्यूकोसोलेनिया। तो ये पहला था एस्कोनोइड नाल तंत्र और सबसे सरल प्रकार का नाल तंत्र है। अब अगर हम प्रश्नों की बात करें, प्रश्न हमारे आ रहे हैं सही व गलत बताइए, यानी सेंटेंस दिए गए हैं, सेंटेंस अगर सही है तो ठीक है और गलत है तो उस पर रॉन्ग का निशान लगा दीजिए। तो पहले प्रश्न की बात करते हैं, रंध्र कोशिकाएं या पोरोसाइट सेल्स। पोरोसाइट सेल्स किसके रूपांतरण से बनती है, अभी बताया हमने, सपाट कोशिकाओं के रूपांतरण से बनती है, जो सपाट कोशिकाओं के रूपांतरण से बनती है। अच्छा देखिए आ ही गया ये वाक्य क्या कह रहा है कि रंध्र कोशिकाएं या पोरोसाइट सेल्स जो सपाट कोशिकाओं के रूपांतरण से ही बनती हैं। ये तो सही है भाई, रंध्र कोशिकाएं पोरोसाइट सेल्स किससे बनती है, सपाट कोशिकाओं के रूपांतरण से ही बनती है। तो ये क्या हो गया आपका, सही हो गया। अगला प्रश्न आ रहा है, शरीर संगठन ऊतकीय कोटिका होता है, क्या ये सही है? क्या हमने ये बता बताया था आपको कि ऊतकीय कोटिका होता है? क्या हमने आपको ये कहा था कि शरीर संगठन जो होता है पोरीफेरा जंतुओं का ऊतकीय कोटिका होता है? नहीं, हमने ये नहीं बताया था। हमने आपको कहा था शरीर संगठन कैसा होता है, कोशिकीय प्रकार का, यानी कोशिकाएं मिलकर ऊतक नहीं बनाती, अंग नहीं बनाती, तंत्र नहीं बनाती, सिर्फ कोशिकीय संगठन ही उपस्थित होता है। तो ये अपने आप में क्या हो गया, गलत हो गया। उसके बाद तीसरा, रंध्र एक बड़ी गुहा में खुलते हैं जिसे आस्य कहते हैं, क्या ये सही है? हमने कहा था कि विभिन्न प्रकार के छिद्र होते हैं आस्य, और एक बड़ी गुहा में खुलते हैं जिसे हम कह देते हैं स्पंज गुहा, जबकि ये कहता है कि रंध्र एक बड़ी गुहा में खुलते हैं जिसको हम आस्य कह देते हैं। आस्य से ही तो जल प्रवेश करता है, तो वो तो स्पंज गुहा में खुलेंगे ना, आस्य में कैसे खुलेंगे? तो ये भी अपने आप में क्या हो गया, गलत हो गया। उसके बाद अगला प्रकार का नाल तंत्र है साइकोनी नाल तंत्र या साइकोनोइड कैनाल सिस्टम।
अब इसकी बात करते हैं इस समस्या का निवारण। अब भाई किस समस्या की बात कर रहा है ये? इस समस्या का निवारण स्पंज गुहा का आकार घटाना व स्पंज की दीवार का अंतर। अब पहले बात करें हम समस्या की, क्या समस्या हो गई भाई इसको, स्पंजों को क्या समस्या हो गई? देखिए जो इससे पहले वाला नाल तंत्र था एस्कोनोइड नाल तंत्र, उसमें स्पंज गुहा क्या थी, बड़ी थी। बड़ी थी तो जल बहुत सारा आता था, लेकिन उसके अंदर की तरफ कौन सी कोशिकाएं पाई जाती, कोइनोसाइट्स कोशिकाएं। कोइनोसाइट्स कोशिकाओं में कसाब कोशिकाएं होती है और कसाब कोशिकाओं में विभिन्न प्रकार के कसाब होते हैं जो जल के बहाव को बनाए रखते हैं, लेकिन इतने कसाब नहीं होते कि जल को वापस जो है बाहर की तरफ निकाल दे। तो उसकी वजह से क्या हुआ, इनको समस्याएं आने लगी। समस्याएं आने लगी तो उस समस्या से निपटाना भी है। तो क्या हुआ, वर्षों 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 उपरांत क्या हुआ, इन्होंने क्या कर दिया, अपनी स्पंज गुहा का आकार क्या कर दिया, छोटा कर दिया। तो उस समस्या के निवारण के लिए उन्होंने क्या किया, स्पंज गुहा का आकार कम कर दिया। अब स्पंज गुहा का आकार कम कैसे करें, उन्होंने क्या किया, स्पंजों ने अपनी दीवारों में क्या कर दिया, अंतर्वलन कर दिया। जैसे ये एक बैलून ले लेते हैं हम, ये बैलून है, अभी क्या है इसके अंदर बहुत सारा स्पेस है, लेकिन मैं चारों तरफ से इस तरीके से उंगलियां डाल दूं इसमें, अब क्या हुआ, गुहा छोटी हो गई। तो इसी तरीके से स्पंजों ने क्या किया, चारों तरफ से अपने शरीर की जो दीवार थी, जो भित्ति थी, उसमें अंतर्वलन की क्रिया कर दी। उससे क्या हुआ, इस स्पंज गुहा का आकार पहले तो काफ़ी बड़ा था, बाद में क्या हो गया, काफ़ी छोटा हो गया। तो इस तरीके से इन्होंने अपनी इस समस्या का निवारण किया। इसके अलावा बाहर व अंदर अंध नाले या ब्लाइंड कैनाल की उत्पत्ति हुई। जब अंतर्वलन हुआ तो विभिन्न प्रकार के कैनाल सिस्टम भी बने। बाहर की तरफ खुलने वाला जो था उसको इनकरेंट कैनाल कह दिया, अंतर्वही नाल कह दिया। और जो पिनोकोसाइट से रेखित था, हमें पता है बाहर हमेशा पिनोकोसाइट्स, अंदर हमेशा कोइनोकोसाइट्स। अब बाहर की तरफ अंतर्वही नाल है तो रेखित किससे होगी, पिनोकोसाइट से। अंदर की तरफ अरीय नाल है तो रेखित किससे होगी, कोइनोसाइट से। ये हम बात कर चुके हैं पहले ही कि बाहर की तरफ वाली जो होती है वो पिनोकोसाइट्स होती है और अंदर की तरफ वाली कौन सी होती है, कोइनोकोसाइट्स होती है। तो इस तरीके से क्या किया इन्होंने, स्पंज गुहा का आकार घटा दिया, अंतर्वलन कर दिया और विभिन्न प्रकार के नाल तंत्र विकसित कर लिए। अब इसमें अगर हम इसके जल के प्रवाह का फ्लो चार्ट देखें तो समुद्री जल है, समुद्री जल प्रवेश किया in current canal, in current canal से जो है प्रोसोपाइल यानी आगम द्वार द्वारा कहाँ पे आया, रेडियल कैनाल या अरीय नाल में, और फिर एपोपाइल द्वारा कहाँ चला गया, स्पंज गुहा में, और स्पंज गुहा से ऑस्कुलम द्वारा कहाँ चला गया, ये बाहर चला गया। यानी पहले सी वाटर जो है कहाँ पे आया, इन करंट कैनाल में आश्रय के द्वारा, उसके बाद प्रोसोपाइल द्वारा रेडियल कैनाल में, फिर एपोपाइल में, फिर स्पंज गुहा में और फिर ऑस्कुलम द्वारा बाहर। इसको डायग्राम से समझते हैं। देखिए हमने कहा था ये अंतर्वलन कर लेता है, अंतर्वलन हो गया इसमें, चारों तरफ से दोनों तरफ से क्या हुआ, अंतर्वलन हो गया इसमें। अब देखिए एक यहाँ पे बनी है, बन रही है नाल और एक यहाँ पे बन रही है नाल। ये नाल तो अंदर की तरफ खुल रही है, ये नाल बाहर की तरफ खुल रही है।
ये नाल तो अंदर की तरफ खुल रही है और ये नाल कहाँ हो रही है, बाहर की तरफ खुल रही है। हम कह देते हैं कि भाई ये तो क्या है, आस्य है, ऑस्टिया है, जहाँ से जल क्या करेगा, प्रवेश करेगा। जल प्रवेश करके कहाँ पे आएगा, इन करंट कैनाल में। ये गया आपके अंतर्वही नाल, ये रहा आपका अंतर्वही नाल। और उसके बाद प्रोसोपाइल द्वारा, ये प्रोसोपाइल है, ये जिनको हमने कह दिया आगम द्वार, प्रोसोपाइल द्वारा कहाँ पे आ जाएंगे, रेडियन कैनाल में। अब अंदर की तरफ वाली कौन सी हो गई, रेडियल हो गई, और बाहर की तरफ वाली कौन सी थी, इनकरंट कैनाल थी। अब जब रेडियल में आ गया तो ये हो गया आपका एपोपाइल छिद्र, जिसको हमने कह दिया अपद्वार। एपोपाइल से कहाँ आ गया, ये स्पंज गुहा में आ गया, ये स्पंज गुहा, और फिर ऑस्कुलम के द्वारा कहाँ चला गया, जल बाहर चला गया। तो ये दूसरे प्रकार का जो नाल तंत्र है, साइकोनॉइड नाल तंत्र, उसमें क्या होता है, जो जल है, समुद्री जल है, आस्य से पहले कहाँ आएगा, इनकरंट कैनाल में। इनकरंट कैनाल से प्रोसोपाइल द्वारा कहाँ जाएगा, अरीय कैनाल में, और फिर अरीय कैनाल से एपोपाइल द्वारा कहाँ जाएगा, स्पंज गुहा में, और फिर ऑस्कुलम या प्रास्य द्वारा क्या चला जाएगा, वो जल वापस से समुद्र के अंदर चला जाएगा। तो ये आपके साइकोनॉइड प्रकार का नाल तंत्र था, जिसमें हमने कह दिया भाई अंतर्वही नाल है, अपद्वार है, अरीय नाल है, आगम द्वार है, ऑस्कुलम है और आस्य है, ऑस्टिया। विशेषताएं, समस्त स्पंज गुहा कॉलर कोशिकाओं से रेखित नहीं होती। अगला, सिर्फ अरीय नाले ही कॉलर कोशिकाओं से उपस्थित, अरीय नाले अंदर की तरफ होती हैं और अंदर की तरफ ही कौन किस प्रकार की कोशिकाएं होती है, कॉलर कोशिकाएं या कोइनोसाइट्स कोशिकाएं। और स्पंज गुहा क्या हो जाती है, छोटी हो जाती है। भाई यही तो समस्या थी, जल के प्रवाह को बाहर की तरफ नहीं निकाल पाते, तो इस समस्या के निपटान के लिए क्या किया उन्होंने, विभिन्न प्रकार के नाले बनाई, स्पंज गुहा का आकार छोटा कर लिया। तो यही विशेषताएं होगी इसकी। अब हम बात करते हैं इसके प्रश्नों की। कौन सा नाल तंत्र, दूसरा, दूसरा कौन सा है, साइक्नोइड प्रकार का नाल तंत्र। इससे पहले कौन सा था, एस्कोनोइड प्रकार का नाल तंत्र। ये कह रहा है एस्कनाब स्पंजों की बाहरी सतह कहलाती है। राजस्थान विश्वविद्यालय 2017 में आया हुआ है, एक नंबर का प्रश्न है, लघुत्तरात्मक प्रश्न है। एस्कनाड स्पंजों की बाहरी सतह कहलाती है। ये तो हमने कितनी बार बोल दिया, कितनी बार रिपीट कर दिया। बाहर की सतह कौन सी होती है, पिनेकोसाइट सेल्स होती है, पिनेकोडर्म या सपाट कोशिकाएं या पिनेकोसाइट कोशिकाएं। अगला प्रश्न है, स्पंज में जल के बहाव को बनाए रखने के लिए विशेष कोशिकाएं पाई जाती हैं, क्या कहलाती हैं वो विशेष कोशिकाएं, क्या कहलाती है? राजस्थान विश्वविद्यालय 2015 के अंदर आया हुआ है, ये भी हमने बताया है क्या कहलाती है विशेष प्रकार की कोशिकाएं, कसाब युक्त कोशिकाएं या कॉलर सेल्स या कोइनोसाइट्स सेल्स। तो बाहर की तरफ वाली पिनेकोसाइट सेल्स और अंदर की तरफ वाली होगी कोइनोकोसाइट्स सेल्स। अब तीसरा आ गया आपका ल्यूकोनिन नाल तंत्र। दो नाल तंत्र आप पढ़ चुके हो, तीसरा है ल्यूकोनिन नाल तंत्र। चरम सीमा का अंतर्वलन देखिए आप, अभी भी समस्या में थे, अभी भी दिक्कतें थी, अभी भी स्पंज गुहा उनको परेशान कर रही थी कि भैया अभी भी बड़ी स्पंज गुहा है, और कैसे हम अपने आप को विकसित करें, और कैसे हम अपने आप में चेंज करें, किस तरीके से जल के प्रवाह, भाई हमें पता है ना कि जल के प्रवाह की वजह से ही तो जिंदा है ये, क्योंकि उस जल के प्रवाह से ये पोषण ले रहे हैं, श्वसन ले रहे हैं, उत्सर्जन कर रहे हैं, जनन कर रहे हैं। अगर उस जल के प्रवाह की निरंतरता को ही ये नहीं बना पाएंगे तो जीवित कैसे रहेंगे। इसी तरीके से अगर हम स्पंज के आश्रय व प्राश्रय रोक दें, यानी आने वाला जल और निकलने वाला जल दोनों छिद्रों को बंद कर दें, तो ये स्पंज जो है बहुत जल्दी क्या हो जाती है, इनकी डेथ हो जाती है, क्योंकि सारा जीवन इनके उस जल प्रवाह पर ही डिपेंड होता है। तो अपने जीवन को बनाए रखने के लिए इन्होंने क्या किया, स्पंज गुहा को और छोटा कर लिया और चरम सीमा का अंतर्वलन कर लिया और अनेक छोटे छोटे कक्षों के अंदर वो क्या कर दिया, बट बांट लिया अपने शरीर को, और उन कक्षों को हमने क्या कहा, कसाबी कक्ष। स्पंज गुहा क्या हो गई, समाप्ति हो गई। इससे पहले वाले में तो छोटी हुई थी, इसमें क्या हो गई, स्पंज गुहा पूरी की पूरी समाप्ति ही हो गई। जल जो है चर्मीय रंध्रों से या आस्य से या ऑस्टिया से कहाँ आया, अंतर्वही नाल में आया, ये तो हमने पढ़ा ही था। लेकिन अंतर्वही नाल के बाद ये कहाँ चला गया, कसाबी कोष्ठों में। और उसके बाद एपोपाइल द्वारा क्या हुआ, बहिर्वाही नाल से सीधा ऑस्कुलम द्वारा क्या हो गया, बाहर की तरफ चला गया। यहाँ हमने स्पंज गुहा लिखा है कहीं, क्योंकि स्पंज गुहा तो क्या हो गई, विलुप्त हो गई, है ही नहीं। हमने अरीय नाल लिखा है यहाँ पे, अरे भैया अरीय नाल भी तो विलुप्त हो गई, अरीय नाल भी नहीं है, तो स्पंज गुहा ही नहीं है, अरीय नाल ही नहीं है। अंतर्वाही नाल से कहाँ गया, कसाबी कोष्ठ से, और उसके बाद एक्स करंट कैनाल या बहिर्वाही नाल से ऑस्कुलम द्वारा सीधा का सीधा बाहर की तरफ निष्कासित कर दिया। उदाहरण है इसके जियोर्डिया व स्पंजिला। देखिए ये सबसे इजी प्रकार का है एस्कोनॉइड नाल तंत्र। स्पंज गुहा आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी है। ये छिद्र आपके ऑस्टिया हो गए, ये आपके स्पंज गुहा हो गई, ये ऑस्कुलम हो गया। उसके बाद जब हम साइकोनॉइड में गए तो साइकोनॉइड में गया अंतर्वलन पाया गया, ये ऑस्टिया हो गई। उसके बाद ये आपके अंतर्वही नाल हो गई, फिर ये प्रोसोपाइल हो गई, ये अरिय नाल हो गई, ये एपोपाइल हो गया, ये स्पंज गुहा हो गई, ये ऑस्कुलम हो गया, जल बाहर चला गया। अब क्या हुआ, तीसरे डायग्राम में देखो आप, स्पंज गुहा ही नहीं है। क्या कर दिया इन्होंने, विभिन्न प्रकार के कसाबी कक्ष बना लिए, बहुत सारे छोटे छोटे। अब दिक्कत ही नहीं है जल के प्रवाह को बनाए रखने के लिए, आराम से जल प्रवेश करेगा और निकल जाएगा और ये अपने जीवन को बनाए रखेंगे। इनमें आसानी से जो है वाटर फ्लो होता रहेगा। विशेषताएं, आर्य नालें अनुपस्थित हो गई, कालर कोशिकाएं अनेक छोटे छोटे कोष्ठकों में आ गई सारी की सारी। कालर कोशिकाएं अंदर की तरफ थी और विभिन्न प्रकार के जो कसाब कोष्ठ बने उनमें सब में क्या क्या आ गई, कालर कोशिकाएं आ गई। स्पंज गुहा गायब हो गई, अनुपस्थित हो गई। कसाबी कोष्ठ या कक्ष स्पंज गुहा में नए खुलकर कहाँ खुल रहे हैं, सीधा बहिर्वही नाल, एक्स करंट कैनाल।
क्योंकि स्पंज गुहा है ही नहीं, जल आएगा और सीधा बहिर्वाही नाल से बाहर की तरफ निष्कासित कर दिया जाएगा। अब ल्यूकोनी नाल तंत्र जो तीसरा वाला नाल तंत्र है उसको तीन टाइप में हमने डिवाइड किया है। पहला है अधिद्वारीय प्रकार। देखिए इसमें जो पहला नाल तंत्र वो इजी है, आसानी से याद हो जाता है, आस्टिया, स्पंज गुहा, आस्कुलम, बाहर। दूसरा वाला जो नाल तंत्र है वो थोड़ा टफ है, साइकनी नाल तंत्र, उसको उसमें हमको फ्लो चार्ट पूरा का पूरा याद रखना पड़ता है। आस्य, आस्य से जो है जल जो है पहले अंतर्वही नाल में गया, अंतर्वही आस्य से अंतर्वही नाल में गया, फिर प्रोसोपाइल द्वारा अरीय नाल में गया, फिर एपोपाइल द्वारा जो आपके स्पंज गुहा में आया, फिर ऑस्कुलम द्वारा कहाँ चला गया आपके बाहर वापस समुद्र के अंदर मिल गया। तो काफ़ी सिमिलर है, लेकिन थोड़े बहुत चेंजेज आपको मिलेंगे। लेकिन अगर आपको ल्यूकोनी नाल तंत्र याद रखना है तो साइकोनोइड नाल तंत्र का फ्लो चार्ट आपको याद रखना पड़ेगा, तभी आप ये तीन प्रकार के नाल तंत्र याद रख पाओगे। अब देखिए इसमें ऑस्टिया, ऑस्टियम या ऑस्य के द्वारा क्या हुआ, जल अंदर घुसा, अंदर घुसने के बाद कहाँ चला गया वो, अंतर्वही नाल में। तो ये पहला तो ऑस्टिया हो गया, दूसरा क्या हो गया आपका अंतर्वही नाल हो गया। अंतर्वही नाल से हमने पहले भी बात की थी प्रोसोपाइल, ये हो गया आगम द्वार प्रोसोपाइल द्वारा। अब कहाँ जा रहा था, अरिय नाल में, अरिय नाल है ही नहीं, स्पंज गुहा है ही नहीं। अब कहाँ चला गया ये, कसाबी कोष्ठों में, कसाबी कक्षों में चला गया। और कसाबी कक्षों के बाद क्या हुआ, अपद्वार द्वारा कहाँ चला गया, सीधा बहिर्वाही नाल, और उसके बाद प्रास्य द्वारा सीधा बाहर समुद्र के अंदर मिल गया। तो ये जो फ्लो चार्ट है ये आपको याद रखना पड़ेगा। उदाहरण है इसका प्लेकिना। ये डायग्राम आपके सामने दिया गया है कि विभिन्न प्रकार के कसाबी कोष्ठ हो गए और ये एपोपाइल हो गया। देखिए ये आस्य हो गया, ये आस्य हो गया, जल प्रवेश किया, इनकरंट कैनाल आ गई। इनकरंट कैनाल से जो है आपके आगम द्वार द्वारा, किसके द्वारा, आगम द्वार द्वारा जो जल जो है कहाँ चला गया आपके, ये इस इधर आ गया आपके कसाबी कोष्ठों में आ गया। और कसाबी कोष्ठों से कहाँ चला गया ये आपके बहिर्वाही नाल में, बहिर्वाही नाल से ऑस्कुलम द्वारा सीधा क्या हो गया, बाहर की तरफ चला गया। दूसरा है अपमार्गी प्रकार। देखिए शुरू वाला सेम है, वापस आज से आ गया, अंतर्वही नाल आ गया और आगम द्वार आ गया। ये हमने आपके साइकोनॉमी में पढ़ रहे थे। इससे पहले वाले हमने, हमने क्या था, कसाबी कक्ष, और उसके बाद हमने क्या कह दिया, इसमें नया चीज़ क्या आ गई, अपमार्गी एफोडल प्रकार का, तो हमने इसको क्या कर दिया, एफोडस कह दिया। एपोपाइल की जगह क्या आ गया अब, एफोडस, और एफोडस यानी अपमार्ग के द्वारा वापस बहिर्नाल और आस्कुलम द्वारा वापस जल कहाँ चला जाएगा, समुद्र के अंदर चला जाएगा। ये दूसरा हो गया आपका अपमार्गी प्रकार। उदाहरण है आपके जियोडिया व स्टेलेटा, डायग्राम आपके सामने है। उसके बाद तीसरा है द्विमार्गी प्रकार, डिप्लॉइडल टाइप। देखिए वापस आस्य, ये हम बार बार रिपीट कर रहे हैं। दूसरा अंतर्वही नाल, तीसरा आपका अब प्रोसोपाइल की जगह क्या कर दिया, प्रोसोडस, और एपोपाइल की जगह हमने क्या किया था, एफोडस। तो प्रोसोडस और एफोडस, इसकी वजह से क्या कर दिया, इसको द्विमार्गी, नाम चेंज कर दिए गए, इसको प्रोसोडस कर दिया और इसको एफोडस कर दिया। तो ये तीसरा हो गया। चौथा कसाबी कक्षों में आ ही गया, उसके बाद एफोडस में आ गया, फिर सीधा एक्स करंट कैनाल, और फिर उसके बाद ऑस्कुलम के द्वारा क्या हो गया, जल को सीधा बाहर की तरफ निष्कासित कर दिया गया। उदाहरण है आपका स्पंजुला व ऑस्कोरेला, डायग्राम है आपके सामने। उसके बाद है रैगनी नाल तंत्र, रैगन टाइप कैनाल सिस्टम। अब इसके लक्षणों की बात करें तो ये कह रहा है वयस्क में अनुपस्थित, यानी रैगनी नाल तंत्र वयस्कों में तो होता ही नहीं है, लार्वा में होता है, और वो भी कौन से वर्ग में, कौन से में, डेमोस्पंजियाई, जो हमने अभी वर्गीकरण पढ़ा था अंत कंकाल के आधार पर चार प्रकार का अंत जो पढ़ा था हमने, <clears throat> उसमें कैलकेरिया था, डेमोस्पंजियाई था, हेक्सेक्टिनिलिडा था। तो ये डेमोस्पंजियाई जिसमें हमने कहा था कि अंत्यकंकाल स्पंजीन तंतु का बना हुआ होता है और इस प्रकार के जंतु जो होते हैं वो बाथ स्पंज कहलाते हैं। तो डेमोस्पंजियाई जंतुओं के जो लार्वा होता है, लार्वा में रैगनी प्रकार का या रैगोन टाइप नाल सिस्टम पाया जाता है। किसमें? डेमोस्पंजियाई जंतुओं के लार्वा में रैगोन टाइप का नाल सिस्टम पाया जाता है। अब महत्व की बात करें तो हम कह ही रहे हैं कि भाई जो पोरीफेरा के जो जंतु हैं उनका पूरा जीवन जो है वो जल के प्रवाह के ऊपर डिपेंड होता है। जल का प्रवाह सही तरीके से हो रहा है तो पोषण हो जाएगा, श्वसन हो जाएगा, उत्सर्जन हो जाएगा और जनन हो जाएगा। अगर जल का प्रवाह सही तरीके से नहीं हो रहा है तो फिर अपने जीवन के अस्तित्व को बनाए रखने में इनको दिक्कतें होगी। और हमने यही पढ़ा है कि किस तरीके से उन्होंने अपने आप को बनाए रखने के लिए क्या किया, उद्विकास के दौरान अपने शरीर में, अपनी बॉडी में चेंजेस किए। स्पंज गुहा धीरे धीरे गायब हो गई और जो पहले एस्कनाइड था उद्विकास हुआ, साइकनाइड हुआ, फिर उद्विकास हुआ, वो ल्यूकोनी प्रकार का नाल तंत्र आ गया। तो उन्होंने अपने आप को बनाए रखने के लिए, अपनी क्षमता को बनाए रखने के लिए क्या किया, उन्होंने अपने शरीर में विभिन्न प्रकार के एडेप्टेशन किए, अनुकूलन किए। क्यों किए? क्योंकि उनको पता है कि जल के प्रवाह के से ही हमारा जीवन है। पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, जनन, ये सभी की चीज़ें क्या है, जल के प्रवाह पर ही डिपेंड है। अब प्रश्नों की बात करें हम, रिक्त स्थान भरिए। इसमें पहला है ल्यूकोनी नाल तंत्र समाप्त हो जाती है। ल्यूकोनी नाल तंत्र में क्या समाप्त हो जाती है, क्या चीज नहीं होती? पूछना ये चाह रहा है कि ल्यूकोनी नाल तंत्र में क्या समाप्त हो जाती है, क्या चीज नहीं होती, मेन क्या चीज नहीं होती? स्पंज गुहा। हमने पढ़ा था कि एस्कॉन में बड़ी होती है, साइकोनोइड में छोटी हो जाती है, लेकिन ल्यूकोनी में क्या हो जाती है, गायब हो जाती है, एकदम ही खत्म कर देते हैं स्पंज। उसके बाद एक कसाबी कोष्ठ या कक्ष स्पंज गुहा में न खुलकर कहाँ खुलती है? आंसर है आपका बहिर्वेनाल। स्पंज गुहा है ही नहीं तो सीधा कहाँ चल जाएगा, कसाबी कोष्ठों से बहिर्वेनाल में जाएगा और फिर ऑस्कुलम के द्वारा कहाँ हो जाएगा, बाहर की तरफ निष्कासित कर दिया जाएगा। अगला प्रश्न है आपके तीसरा प्रश्न, नाल तंत्र का वह रंध्र जिससे जल शरीर से, जिससे जल शरीर के बाहर निकलता है। कौन सा ऐसा रंध्र, कौन सा ऐसा पोर, कौन सा ऐसा छिद्र है जहां से जल जो है अंदर आने के बाद बाहर की तरफ निष्कासित कर दिया जाता है? इसका आंसर बताइए आपका क्या आंसर होगा इसका? आस्य होगा या प्रास्य होगा, या विभिन्न प्रकार के जो रंग बताए थे हमने एपोपाइल प्रोसोपाइल वो होंगे? भाई एक छिद्र था ना आस, आस्कुलम, जहाँ से जल प्रवेश बाहर निकल रहा था, जो हमने बड़ा एरो लगाया था, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? प्रास्य या ऑस्कुलम। उसके बाद चौथा प्रश्न, किस तरह का नाल तंत्र किसी वयस्क स्पंज में नहीं पाया जाता? ये अभी पढ़ा है, जस्ट पढ़ा है इससे पहले कि कौन सा नाल तंत्र है जो वयस्क अवस्था में नहीं होता, सिर्फ कहाँ होता है? लार्वा अवस्था में होता है। और किस वर्ग में, किस वर्ग में बताया था? डेमोस्पंजियाई जंतुओं के लार्वा अवस्था में जो है रेगान प्रकार का नाल तंत्र पाया जाता है, और रेगान प्रकार का नाल तंत्र किसी भी वयस्क स्पंज के अंदर नहीं पाया जाता। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? रेगनी नाल तंत्र। नाल तंत्र के दो महत्व बताइए। भाई स्पंजों में नाल तंत्र होता ही उनके जीवन को बनाए रखने के लिए, अभी हमने पढ़ा ही था इससे पहले। आ जाएगा पोषण व श्वसन, उत्सर्जन है, जनन है, पोषण है, श्वसन है, बहुत सारी सारी चीज़ें जो है नाल तंत्र पे डिपेंड है। तो दोस्तों हमने सेक्शन सी के दो टॉपिक पढ़ लिए। हमने पहला टॉपिक पढ़ा था हेमिकॉर्डेटा के लक्षण, छोटा टॉपिक था, हमने पढ़ाया था, आपने स्क्रीनशॉट लिए होंगे, उनको याद कर लीजिए आप, उतना ही लिखना है आपको। दूसरा जो प्रश्न है, दूसरा जो टॉपिक है हमारा स्पंजों में नाल तंत्र था, वो भी हमने आज आपको कंप्लीट कर दिया, अच्छी तरीके से समझा दिया, अच्छी तरीके से उसके डायग्राम आपको बता दिए, आप उसके नोट्स बना लीजिए, उनको लिख लीजिए, समझ लीजिए, चित्र बना लीजिए। अब इसके बाद जो तीसरा टॉपिक हम लेंगे वो हम लेंगे हेलमिन्थीज जंतुओं में परजीवी अनुकूलन। तो दोस्तों आज इतना ही था, अगले लेक्चर में अगली बार हम फिर आपसे रूबरू होंगे, फिर आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें Parishkar कॉलेज यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, जिससे हमारे सभी वीडियोस नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें।